आज की हमारी क्विक एंड इजी रेसिपी है मिक्स वेजिटेबल्स, जो कि बहुत ही टेस्टी बनते हैं। मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ मशरूम्स, एक हरी मिर्च, एक शिमला मिर्च, एक टमाटर और एक प्याज। इन सबको मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। साथ ही साथ मैंने गोभी को और आलू को भी ऐड करा है और उसको भी मैंने कट कर लिया है। सारी की सारी सब्ज़ी हमारी कट कर तैयार हैं। इनकी क्वांटिटीज़ आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं एज़ पर योर टेस्ट और एज़ पर योर नीड। और इसके बाद मैं इसमें यूज़ करूँगी कॉटेज चीज़, यानी इंडियन कॉटेज चीज़ जिसे कहते हैं हम पनीर। और साथ ही साथ मैंने लिया है one tablespoon ginger and garlic का पेस्ट। और अब हम शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई लीजिए या पैन या बर्तन जो भी आप यूज़ करते हैं कुकिंग में, उसके अंदर हम डालेंगे फाइव टेबल स्पून ऑयल। मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल। और मस्टर्ड ऑयल डालने के बाद इसको थोड़ा सा गर्म करेंगे हम। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे और उसमें डाल देंगे जिंजर एंड गार्लिक का पेस्ट यानी अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच, और उसको अच्छे से भून लेंगे गुलाबी होने तक। गुलाबी होने तक इसे भूनते रहेंगे और जैसे ही ये थोड़ा भुन जाए तो इसके अंदर हम डाल देंगे जो हमने अनियंस यानी प्याज को काटा है। और मैंने एक प्याज इस तरीके से लंबे लंबे कट किए थे और इनको अच्छे से हम पका लेंगे, अच्छे से मिक्स करते रहेंगे ताकि नीचे ना लगे। और जैसे ही थोड़े से प्याज मिक्स हो जाएं और थोड़े से गुलाबी हो जाएं, हम इसके अंदर फटाफट से डाल देंगे आलू यानी पोटैटोज़ जो हमने काटे हुए हैं। और उसके बाद इसको मिक्स कर लेंगे और हल्का हल्का सा पका लेंगे। और जब आलू यानी पोटैटो अच्छे से थोड़ा सा पक जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे गोभी यानी कॉलीफ्लावर जो हमने ऑलरेडी कट किया हुआ है, और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको जब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम इसमें डाल देंगे बेल पेपर यानी शिमला मिर्च, और साथ ही साथ मैंने इसमें एक हरी मिर्च भी डाल दी है और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब बारी आती है मशरूम्स की। अब हम सारे के सारे इसमें मशरूम्स डाल देंगे और सारी की सारी सब्जी को मिक्स कर लेंगे। सो अब हमारी सारी की सारी सब्जी मिक्स हो गई है। और अब बारी आती है मसाले की। सबसे पहले मैं इसमें डालूंगी सॉल्ट यानी नमक एज़ पर योर टेस्ट। उसके बाद आधा चम्मच डाला है मैंने कोरिएंडर पाउडर यानी सूखा धनिया पाउडर। उसके बाद मैंने डाली है वन फोर्थ टेबल स्पून कसूरी मेथी और आधा चम्मच मैं यूज़ कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और ये सब डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम डाल देंगे इसमें टमाटर जो हमने काटे हुए हैं ऑलरेडी।
अब थोड़ा सा टमाटर मिक्स करने के बाद इसमें पनीर को भी हम ऐड कर देंगे और सारी की सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये सब कुछ मैंने अभी हाई फ्लेम पर ही पकाया है। और जैसे ही सारी सब्ज़ी मिक्स हो जाए, अब गैस को कर देंगे स्लो और इसको ढक कर रख देंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद हम प्लेट को हटाएँगे या कवर को। सो देखिए, अब हमारी सब्ज़ी थोड़ी थोड़ी पक चुकी है और इसने पानी भी छोड़ दिया है और इसी स्टीम में ये पक कर तैयार होगी। अब बारी आती है, थोड़ा सा हम डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और साथ ही साथ आधा चम्मच ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे चाट मसाला पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गरम मसाला बाद में इसलिए डालते हैं कि सब्ज़ी के अंदर फ्लेवर बने रहें। और ऊपर से मैंने डाली है क्रश करके पुदीने का पाउडर। अब सारी सब्ज़ी मिक्स करके हम इसको फिर से 15-20 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। 15-20 मिनट बाद चेक करेंगे। हमने हल्दी का पेस्ट नहीं डाला था अभी तक, तो अब हम आधा चम्मच हल्दी का पेस्ट डाल देंगे। आप चाहें तो पहले भी डाल सकते हैं। और हल्दी का पेस्ट आधा चम्मच डालने के बाद अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हाई फ्लेम पर ही इसे पाँच दस मिनट के लिए हम पकने देंगे, ताकि सब्ज़ी थोड़ा अपना ऑयल छोड़ दे और जो भी पानी है वो सूख जाए। और दस मिनट के बाद देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। और सर्व करते वक्त ऊपर से थोड़ा सा देसी घी डालेंगे तो और अच्छा फ्लेवर आएगा। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। ये सारी वेजीज़ हमारी हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल होती हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, share करिए, comment करिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching.